हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए सिर्फ 15 मिनट में बनने वाला बहुत ही tasty dessert की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप इसे घर पर रखी सिर्फ चार चीज़ों से बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसका टेस्ट बेहद शानदार है और ये सबको बेहद पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप दूध लिया है। जो भी आपके घर में रेगुलर दूध आता है आप उसे ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर कच्चा और फुल क्रीम दूध लिया है। अब इसे गैस पर रख देंगे उबलने के लिए और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। और जब तक हमारा इसमें उबाल आएगा तब तक मैंने यहाँ पर एक कटोरी में दो बड़े चम्मच custard powder ले लिया है। ये वनीला custard powder है। अब इसमें एक चौथाई कप दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है और इधर दूध में भी उबाल आ चुका है और इसके साइड में जो मलाई जम जाती है उसे स्क्रेप करते हुए बीच में डालते जाएंगे। उबाल आने के बाद हमने इसे सिर्फ दो मिनट के लिए पकाया है और अब एक बार कस्टर्ड के मिक्सचर को इस तरीके से चला लेंगे क्योंकि कस्टर्ड नीचे बैठ जाता है और अब इसे दूध में डाल देंगे और उसी टाइम इसे अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए, जैसे ही आप इसमें कस्टर्ड डालेंगे इसमें गाढ़ापन आना शुरू हो जाएगा। अब मैं इसमें यहाँ पर चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। मीठा इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच इसमें बादाम की कतरन डाल देंगे। ड्राई फ्रूट डालना optional है, आप चाहें तो इसे बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे चला लेंगे अच्छे से। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसमें चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए और एक अच्छे से उबाल आ जाए उतना ही आपको इसे पकाना है। और अब मैं इसमें यहाँ पर थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता भी डाल रही हूँ। और ये देखिए, इसमें बढ़िया से एक उबाल आ चुका है और ये मिक्सचर जो है ठंडा होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, तो आपको इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे और पहले हम इसे थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। और मैंने यहाँ पर ये bread slices ले ली हैं, छः ब्रेड स्लाइस ली हैं। इससे हमारे बारह Dessert के पीसेस बनकर तैयार होंगे। जैसे मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है, आप चाहें तो यहाँ पर ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसके किनारे इस तरीके से हटा देंगे। आप चाहें तो सीजर से कट कर सकते हैं या फिर नाइफ़ या चाकू से भी हटा सकते हैं। तो जो भी आपको तरीका आसान लगे इस तरीके से कर लेंगे। और इसके जो किनारे बच जाते हैं या जो हम काट कर अलग कर रहे हैं उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसे ग्राइंडर जार में अच्छे से ग्राइंड करके और फिर इसे किसी भी एयर टाइट बॉक्स में फ्रिज में रख देंगे, ताकि जब भी हमें कभी ब्रेड क्रम्स की ज़रूरत होगी तब हम इसे यूज़ कर देंगे। और ये देखिए, हमने यहाँ पर सभी ब्रेड्स के किनारे हटा दिए हैं। अब मैं यहाँ पर कटोरी में तीन चम्मच घर की ताज़ा मलाई ले रही हूँ। ये वही मलाई है जो दूध के ऊपर आती है। आपको ताज़ी मलाई यूज़ करनी है, बासी मलाई या जैसे दो या चार दिन की पुरानी मलाई आप इस रेसिपी में यूज़ ना करें। और इसमें एक चम्मच powder sugar डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, ये मिक्सचर तैयार हो गया है। अब एक ब्रेड स्लाइस लेंगे, इसके ऊपर हम ये मलाई डालेंगे एक चम्मच और इसको अच्छे से फैला देंगे बिल्कुल इवनली। और ये देखिए, जब हमने इसे पूरा अच्छे से फैला लिया है, अब दूसरी ब्रेड स्लाइस से इसे कवर कर देंगे और इसे ऊपर से हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये आपस में अच्छे से स्टिक हो जाएंगी, यानी आपस में चिपक जाएंगी।
और इसी तरीके से हम दूसरी ब्रेड स्लाइस पे भी लगा देंगे। और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा यहाँ पर ड्राई फ्रूट भी लगा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर थोड़ा सा बादाम और पिस्ते की कतरन लगा रही हूँ और इसे ऊपर दूसरी ब्रेड स्लाइस से कवर कर देंगे। यहाँ पर हमने तीनों ब्रेड स्लाइसेस पर इसी तरीके से मलाई लगाकर और दूसरी ब्रेड से इसे कवर कर दिया है। और ये हमारा कस्टर्ड का जो मिक्सचर था ये भी ठंडा हो गया है, यानी रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो चुका है। तो हम इसे यहाँ पर इस बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। और अब इन ब्रेड स्लाइसेस को हम इस तरीके से चार पीसेस में कट कर देंगे। ये देखिए, यानी कि सिर्फ छः ब्रेड स्लाइसेस से आपकी बारह Dessert के पीसेस बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए, हमने इसे ट्रायंगल्स में काट लिया है। आप चाहें तो इसके स्क्वायर पीसेस भी कट कर सकते हैं। अब इस कटोरी में मैं यहाँ पर तीन चौथाई कप दूध ले रही हूँ, यानी आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा दूध है और ये दूध उबला हुआ और ठंडा है। यहाँ पर आपको गर्म दूध का यूज़ नहीं करना है और ना ही कच्चा दूध लेना है। और उबले हुए दूध में हम यहाँ पर एक चम्मच powder sugar डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये ब्रेड का पीस लेंगे और इसमें इस तरीके से दूध में डिप कर देंगे दोनों साइड से और टोंग की मदद से बाहर निकाल लेंगे। आपको इसे बहुत ज़्यादा देर तक दूध में नहीं छोड़ना है, वरना जो ब्रेड है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इसी तरीके से हम सभी ब्रेड स्लाइसेस को दूध में डिप करेंगे और बाहर निकाल लेंगे। इस यानी कि दूध इन्होंने अच्छे से एब्जॉर्ब कर दिया है और ये थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं। यहाँ पर हमने सभी ब्रेड्स को दूध में डिप करके और प्लेट में इस तरीके से अरेंज कर दिया है। और अब इसके ऊपर हम ये ठंडा ठंडा कस्टर्ड का मिक्सचर डाल देंगे। जिस तरीके से हम रस मलाई के ऊपर रस डालते हैं या फिर दूध का मिक्सचर डालते हैं, उसी तरह से आपको इन ब्रेड के ऊपर ये कस्टर्ड का मिक्सचर डालना है। और ये पूरा हमने इसे अच्छे से कोट कर लिया है। और अब इसे हम गार्निश कर देंगे थोड़े से बादाम और पिस्ता की कतरन के साथ और साथ ही थोड़े से केसर के धागे के साथ। इसे गार्निश करना बिल्कुल optional है, आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, सिर्फ 15 मिनट में तैयार हमारा बहुत ही ज़्यादा tasty dessert बनके तैयार है। आप इसे ब्रेड मलाई टोस्ट बोलिए या ब्रेड कस्टर्ड टोस्ट बोलें या जो भी आप नाम देना चाहें दे सकते हैं। ये बनाने में जितना ज़्यादा आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा tasty है फ्रेंड्स। तो मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.